तो जैसे कि हमने आपको फिजिक्स का वेटेज प्रोवाइट किया है वैसे ही आज मैं आपके लेकर आई हूं आपके चेमिस्ट्री का पेपर वेटेज जो बच्चे 2023 में एक्जाम देने वाले हैं यानि बोर्ड का एक्जाम देने वाले हैं उनको यह पता होना चाहिए कि कौ का वेटेज दिया गया है और उनको कौन से चैप्टर को पहली प्रायोरिटी देनी है और कौन से चैप्टर को फिल्टर करके ऑप्शन में रख सकते हैं मेरी आप से एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इस चानल को अपने फ्रेंस के साथ शेर नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को ताकि आपकी एक भी नोटिफिकेशन मिसना हो एंड लेट स्टार्ट विद टॉपिक सो हमारा आज का टॉपिक है केमेस्ट्री का चैप्टर वेटेज चैप्टर वाइस कितने मार्स दिये गए हैं वह हम डिसकस करने वाले तो सबसे पहले आत आप एकदम स्टार्टिंग से पढ़ते हो तो आप मतलब बच्चे यूज्वली फॉर्स सेकंड थर्ड चैप्टर पहले कर लेते हैं तो मैं ऐसा अज्यूम कर रही हूं कि आपका फॉर्स सेकंड और थर्ड चैप्टर करके हो गया होगा तो अच्छी बात है देखो फॉर् इंपॉर्टेंट और सिंपल वाले क्वेशन कर लेनों डिफिकल्ट वाले पार्ट आप उप्शन में छोड़ सकते हो आयोनी के इक्विलिब्रियम वाला चैप्टर आपके केमिकल थर्मडायनेक्स से हैं और थर्मडायनमिक्स तो मैं आपको कभी बोलूंगी नहीं आप्श इसका वेटेज इसको इंपॉर्टेंट बनाता है इसका वेटेज सबसे ज़्यादा है इस पूरी यूनिट में थर्मडायनमिक्स चैप्टर तो गल्ती से भी मत छोड़ना विदाउट ऑप्शन इस सिक्स माक्स और विट उप्शन आप्शन आप मार्क्स अब इमाजिन करो यह दो चैप्टर मिला यह अकेला चैप्टर है यह एवरिबडी ओके नेक्स आता है अपना इलेक्ट्रो केमेस्ट्री इलेक्ट्रो केमेस्ट्री चैप्टर का विद आउट और शॉप्शन बहुत ज्यादा बढ़ा नहीं है बाद इसकी कुछ तॉपिक्स ऐसे हैं जैसे की स्टैंडर हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड और ऐसे कुछ बेसिक बेसिक फिरम से अपना डेरिवेशन से जो हर साल पूछे जाते हैं तो आप इसको भी ऑप्शन में मच छोड़ो इस प्रिटी इंपोर्टेंट चाप्टर एंड केमिकल काइनेटेक्स इस परसनली माई और इसको सॉल्व कर सकते हो तो फर्स्ट उनिट में से आप सेकंड चाप्टर के थोड़े से पार्ट्स उप्शन में चोड़ सकते हो अगर आपका यह चाप्टर से पढ़कर हुआ है तो आप इसमें टाइम इंवेस्ट करो अधर्वाइस मैं आपको सिफ सजेस्ट करूंग तो यह चाप्टर और यह चाप्टर दोनों का वेटेज इक्वली है लेकिन दोनों में टाइम काफी जादा कंज्यूम हो जाता है तो इन में से आप एक्सराइज वाले वाले क्वेस्टिन करके जाओगे तो इसमें से वालनसी वाला या जो भी मतलब आपका कारबन नंबर वाला क्वेस्टिन है जो स्पेसिफिक टॉपिक से जो हर साल रिपीट होते है इसके पीवाई क्यू आप रैक्टिस करके जाओगे तो काफी जादा हेल्पफुल हो जाएगी क्योंकि इसका भी अच्छा खासा वेटेज है विदाउट ऑप्शन इस फाइफ मार्क्स एड़ चाप्टर पूरे के बाफ चाप्टर यानि इनका वेटेज सबसे ज़्यादा इंपोर्टन है अगर आपने यह केमिकल रीक्शन आज से आप एक चार्ट बना लो और इस चाप्टर पी जितने भी रीक्शन उनकी लिस्ट बना लो अगर आज से कंटीनियू आप इस से प्यार हो जाएगा सेम अल्कोहल फिनोल लीथर और अल्डी हाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक असिट के साथ भी अपलाए होता है लेकिन यह जो अल्डी हाइड कीटोन वाला यह थोड़ा ज्यादा स्पेशल है क्योंकि इसका वेटेज ज्यादा इसमें से ज्यादा पूछे इसमें से जाए जाते हैं इसमें से चाप्टर के लिए सारे चेप्टर इंपोर्टेट के टीक है और लास्ट आते अप्लाइड केमिस्ट्री में यह तो सेल स्टड़ी वाला पार्ट होता है बायो मॉलिक्यूल मेरा क्लास 11 वाला चैप्टर आपको पूरा समझ में आ इसमें से theory easy questions आते हैं तो इसको read करो text book read करो आपको यह chapter पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा और 15 तो 16 chapter भी option में नहीं चोड़ना है यह बहुत simple chapter से बच्चे गलती यही करते हैं कि वो लोग simple chapter को option में चोड़ देते और फिर बात में पच्चताते हैं कि ना तो hard chapter ना simple chapter पढ़ पाए तो simple chapters को तो बिल्कुल option में मत छोड़ो filter करना ही है तो lengthy chapters को filter करो जो लंबे लंबे chapters है उनमें से जो question कभी नहीं पूछा गया है वो filter करके आप side में निकाल दो और PY की उसके उपर ज्यादा ध्यान दो तो यह था हमारे chemistry subject का waitage I hope आप अपने friends के साथ हम हमारी channel को अमारे videos को share कर रहे है क्योंकि बहुत ही जल्द आपके लिए मैं बहुत ही interesting सी series start करने वाले हूं so stay tuned with our channel if you want to know about that interesting series और आपकी MSTCAT की preparation भी हम काफी जल्दी start करने वाले अभी फिलहाल आप boards पे focus करो आपके लिए बहुत कुछ आने वाला है आपके live में और हमारी channel पे भी तो मिलते हैं जल्दी तब तक के लिए thank you for watching this video I'll see you soon bye bye take care stay tuned